Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, doctor Shivani here. आज मैं बात करने वाली हूँ एक ऐसी आयुर्वेदिक ड्रग के बारे में जो कि infertility में बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ शिवलिंगी बीज के बारे में। तो आज हम डिटेल में चर्चा करेंगे कि शिवलिंगी बीज क्या है, क्या क्या इसमें प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, कैसे इसका यूज़ करना चाहिए, किन पेशेंट को इसका यूज़ करना चाहिए और किन को नहीं करना चाहिए। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। उसके साथ साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इस चैनल पर मैं मेनली रिप्रोडक्टिव health के बारे में बात करती हूँ, adenomyosis, endometriosis, irregular periods, infertility, इन सारी कंडीशन को आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से कैसे ठीक किया जा सकता है, कौन कौन से आयुर्वेदिक प्रोसीजर होते हैं जो कि women के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं। बिना कुछ देर करें, let's start the video. Shivlingi beej. Shivlingi बीज एक ऐसी आयुर्वेदिक ड्रग है जो कि ना सिर्फ फीमेल infertility में काम करती है बल्कि मेल infertility में भी इसका काफ़ी अच्छा रोल है। ये ड्रग जो है वो फर्टिलिटी एनहेंसर के नाम से भी जानी जाती है। infertility treatment में इसका काफ़ी यूज़ होता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, इसके अंदर क्या-क्या गुण, रस ये सब पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसका नाम शिवलिंगी क्यों रखा गया है। तो जैसा कि आप इसकी शेप देख सकते हैं, ये शिवलिंग के आकार का है, इसलिए इसका नाम शिवलिंगी पड़ा है। इसका जो मोस्ट यूज़फुल पार्ट है, और भी बहुत सारे पार्ट इसके यूज़ किए जाते हैं शिवलिंगी के, बट जो मोस्ट यूज़फुल पार्ट है वो इसका बीज है, सीड है, जो कि infertility में काफ़ी यूज़फुल है। अब हम बात करते हैं कि इसके अंदर प्रॉपर्टीज़ कौन-कौन सी पाई जाती हैं। तो इसका जो रस है वो कटु और तिक्त रस वाला ये सीड होती हैं। गुण की अगर हम बात करें तो गुण जो इसमें है वो रूक्ष है, तीक्ष्ण है, तो it means ये पित्त को बढ़ाने में काम करेगा। उष्ण वीर्य है और इसका कटु विपाक है। दोष की अगर बात करें तो कफ दोष को कम करने का काम करते हैं, जैसे कि इसके गुण और मैंने इसका रस बताया, और पित्त दोष को बढ़ाने का काम करता है। तो जिनकी भी पित्त प्रकृति है या फिर किसी को पित्त दुष्टि है तो उन लोगों को ये शिवलिंगी बीज नहीं लेना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम इसके केमिकल कंपोजिशन की बात करें, ये सारे कंपोजिशन इसमें प्रेजेंट रहते हैं। ये जो है वो फाइटोएस्ट्रोजन है, इसलिए ये infertility में हेल्प करते हैं। अब हम बात करते हैं कि ये जो शिवलिंगी बीज है इसका पाउडर यूज़ किया जाता है तो किन पेशेंट को या किन कंडीशन में इसका ज़्यादा यूज़फुल रहता है। तो सबसे पहले जिनको भी जैसे स्कैंटी मेंसेस आते हैं, तो स्कैंटी मेंसेस आते हैं तो उसमें ये शिवलिंगी बीज बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, क्योंकि ये पित्त दोष को बढ़ाने का काम करता है। तो पित्त दोष के बढ़ने की वजह से जो पीरियड्स हैं वो अच्छे से आएंगे। तो जिनको भी स्कैंटी फ्लो है उसमें ये काम करेगा। जिनको भी पीसीओडी की प्रॉब्लम है तो पीसीओडी में क्या रहता है, इंसुलिन रेजिस्टेंस की कंडीशन रहती है और ये उसमें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो इसलिए जो भी पीसीओडी के पेशेंट हैं या फिर जो बहुत ही ज़्यादा ओबेस पेशेंट हैं उनमें ये शिवलिंगी बीज बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। नेक्स्ट, फीमेल infertility में मेनली जिनको एन ओव्यूलेशन की प्रॉब्लम है या फिर जिनका एग जो है वो प्रॉपर नहीं बन रहा है या फिर एग बनता है वो टाइमली रप्चर नहीं होता है, तो उन केसेस में ये shivlingi beeja काम करते हैं। या फिर जिनको भी infertility जैसे पीसीओडी कंडीशन की वजह से है या फिर ओवरवेट होने की वजह से है, तो ये क्योंकि इसमें एंटी डायबिटिक इफेक्ट रहता है तो इसलिए इन पेशेंट्स में ये ज़्यादा अच्छे से काम करता है। मेल infertility में भी जिनके स्पर्म काउंट कम है या फिर मोटिलिटी अच्छी नहीं है या फिर उनकी जो मार्फोलॉजी है वो सही नहीं है, तो इन तीनों ही कंडीशन में ये ड्रग काफ़ी यूज़फुल है। इसी के ही साथ साथ में ये डायबिटीज़ में भी काफ़ी हेल्पफुल है क्योंकि इसमें एंटी डायबिटिक इफेक्ट प्रेजेंट रहते हैं, तो जिन पेशेंट को डायबिटीज़ है उनमें भी ये shivlingi beeja बहुत अच्छे से काम करता है। तो ये सारी कंडीशन है जिनमें shivlingi beeja हम दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशन, कौन-कौन सी ऐसी कंडीशन है जिनमें ये shivlingi beeja नहीं यूज़ करना चाहिए। तो फर्स्ट, जिन भी पेशेंट को heavy bleeding की कंप्लेन है उन पेशेंट में ये shivlingi beeja नहीं यूज़ करना चाहिए, क्योंकि जैसे कि मैंने इसकी प्रॉपर्टी बताई थी कि उष्ण वीर्य होता है, कटु विपाक होता है और इसका जो गुण है वो तीक्ष्ण है, पित्त दोष को बढ़ाने का काम करते हैं। तो ऑलरेडी जिनको heavy bleeding रहती है उनमें पित्त दोष ऑलरेडी बढ़ा हुआ रहता है, तो उन पेशेंट में ये shivlingi beeja नहीं देने हैं। नेक्स्ट आता है जिनको भी प्रोलॉन्ग्ड ब्लीडिंग रहती है। इट मीन्स नॉर्मली जो पीरियड्स की फेज़ रहती है वो चार से पाँच दिन में पीरियड्स ख़त्म हो जाते हैं, बट अगर किसी को इससे ज़्यादा पीरियड्स बने रहते हैं तो उन पेशेंट्स को भी ये shivlingi beeja नहीं लेने चाहिए। इसकी अगर डोज की बात करें तो एक से तीन ग्राम आप इसकी डोज ले सकते हैं। गर्म पानी के साथ में लें और खाना खाने के कम से कम दो घंटे के बाद ये मेडिसिन लेनी चाहिए। अगर आप कंसीव करने का ट्राई कर रहे हैं, कंसीव नहीं हो रहा है, तो आप इस shivlingi beeja को एक एक चम्मच आप सुबह शाम खाना खाने के बाद में ले सकते हैं। बट ध्यान रहे, जैसे कि मैंने कहा कि अगर आपकी बॉडी में पित्त दोष बढ़ा हुआ है या आपको heavy bleeding की शिकायत है तो उन कंडीशन में ये shivlingi beeja ना लें। So this is all about shivlingi beeja. Mainly इसका infertility में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसको शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। अपनी health का ध्यान रखें और अपने आसपास वालों की।